शनि और चंद्रमा के दूसरे भाव में होने का ज्योतिषीय महत्व क्या है? दूसरा भाव धन, परिवार, वाणी और मूल्यों से संबंधित है। जब शनि और चंद्रमा यहाँ एक साथ आते हैं तो यह एक अनूठी ऊर्जा पैदा करता है जो आपके जीवन के इन क्षेत्रों को गहराई से प्रभावित कर सकता है। अनुशासन और जिम्मेदारी का ग्रह शनि संरचना और कर्तव्य की मजबूत भावना लाता है। यह आपको वित्तीय मामलों के बारे में अधिक गंभीर बना सकता है, आपको भविष्य के लिए बचत और योजना बनाने का आग्रह करता है। ये स्थान कभी-कभी धन प्राप्त करने में देरी का कारण बन सकता है, लेकिन दृढ़ता के साथ ये दीर्घकालिक लाभ का वादा करता है। भावनाओं का ग्रह चंद्रमा एक नर्म, पोषण करने वाली ऊर्जा लाता है। हालांकि जब शनि के साथ मिलकर यह भावनात्मक चुनौतियों का कारण बन सकता है। आप अपनी भावनात्मक जरूरतों और व्यवहारिक चिंताओं के बीच रस्साकशी महसूस कर सकते हैं। यह आपके भाषण को प्रभावित कर सकता है, जिससे आप खुद को व्यक्त करने में सतर्क या संयमित हो सकते हैं। दूसरे भाव में शनि और चंद्रमा एक साथ परिवार और वित्त के प्रति जिम्मेदारी की गहरी भावना ला सकते हैं, लेकिन एक संयमित या गंभीर व्यवहार भी पैदा कर सकते हैं। इस स्थिति की वास्तविक क्षमता को अनलॉक करने के लिए भावनात्मक और व्यवहारिक पक्षों को संतुलित करना महत्वपूर्ण है। वैदिक ज्योतिष पर अधिक जानकारी के लिए सदस्यता लें।